दोस्तों जिस साब से दिन प्रति दिन गर्मी बढ़ती जा रही है ऐसे में मैं एक जगा गया था घूमने के लिए जो खुबशूरत तो थी और एतिहासिक भी थी दोस्तों यह जगा वराणसी के काफी पास है और बहुत ही खुबशूरत जगा है तो आईए दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको उस जगा को दिखाते हैं और उसके इतिहास के बारे में भी बताते हैं कर een कायाओ के बारे मीर का आपको पास काइब रेतिюда रिएखानित कैस्वारते हैं झाल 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 यह अधरी अपने मन मुख, जहरने, घने जंगलों और चट्टानों के लिए प्रसिद्ध है यह अकेवल प्रकृती प्रेमियों के लिए ही स्वर्ग नहीं बलकि इतिहास कारों के लिए भी महत्तोपून अस्थल है दोस्तों इस जगह का इतिहास एक बाड से जुड़ा हुआ है ऐसा माना जाता है कि जब राजा अपनी राणी को सैनिकों के साथ, यहाँ पर सेर कराने के लिए ले के आते हैं उस वक्त एक बाड आ जाती है। जिसके दोरान सभी सैनिक वह राजा बह जाते हैं किसी प्रकार से चट्टानों में फसकर राणी बच जाती है और रानी को ऐसा लगता है कि अब वो भी नहीं बच पाएंगी ऐसे इस्थिती में वो अपने खून से कुछ चटानों पे चित्र बनाती है जिससे यह पता चलता है कि बाड के दौरान सभी लोगों की मृत्ति हो गई दोस्तों आज भी इस जगा पर बरसात के दिनों में जाना खत्रे से खाली नहीं है दोस्तों यह जगा केवल एतिहासिकता और सुन्दर्ता के लिए प्रसिद्ध नहीं है बलकि यहां का जर्ना भी मुख्य आकर्शान का केंद्र है दोस्तों यदि आप इस जगा पर जाना की सूच रहे हैं तो कुछ साधानियों को जरूर बढ़ते हैं पत्थर पर लिखी चेतावनियों को ध्यान से पढ़े और उसका पालन करें बरसात के दिनों में यहां पर न जाएं तो बेहतर रहेगा क्योंकि बरसात के दिनों में यहां पर पानी का अस्तर कब बढ़ जाता है यह अब पता नहीं चलता तेज धराओं से दूर रहें और गहराई में न जाएं तो बेहतर रहेगा लखनियादरी के डेट के पास आपको चाय और फास्ट फूट की विवस्ता मिल जाएगे वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बाक्स में जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं फिर एक नए ब्लॉग में